दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके संग शेयर कर रहे हैं अपना लो मेंटेनेंस और लेस बजट में बने हुए terrace garden का एक अपडेट छोटा सा कि मेरे प्लांट्स जो कि मैंने आपके संग ग्रो करे हैं, आपके संग रिपोर्ट करे हैं, प्रूनिंग करा है, सॉइल मिक्स वगैरह बनाया है, उनकी क्या कंडीशन चल रही है, कैसे ग्रो कर रहे हैं, कुछ चल भी रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, जो हम खाद वगैरह बताते हैं उसका क्या अपडेट है, सभी कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative Garden. तो सबसे पहला ये मेरा <laughs> फेवरेट सर्दियों वाला प्लांट ये है फ्लॉक्स दोस्तों, जो कि मैंने एक रुपए में एक सीडलिंग इसकी सरकारी नर्सरी से ख़रीदी थी और बिल्कुल दिसंबर के आखिरी वीक में मैंने लगाया था। अब देखिए इसमें सीड भी बनने लग गए हैं। ये सीड जो है जैसे धनिया के बीज होते हैं ना, बिल्कुल सेम रहते हैं। अभी कुछ दिन बाद सूख जाएंगे तो मैं इनको हार्वेस्ट कर लूँगी। तो ये हालत चल रही है इस समय, खूब अच्छी फ्लावरिंग इनमें हो रही है। अब मैं अपने मैक्सिमम प्लांट जो विंटर वाले रखे हैं उनको सीड कलेक्शन के लिए ग्रो कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये मेरा बॉन्साई है बरगद का, जिसकी कि मैंने जिसका कि मैंने डिफोलिएशन कर दिया है, यानी पत्ते हटा दिए हैं। और नीचे जो है ये मेरे समर सीडलिंग्स हैं सब्जियों वाली। ये है करेला, ये घास वास तो हर चार पाँच दिन में फिर से निकल आती है। ये है खीरा हमारा, दो प्लांट इसमें लगे हुए हैं और अभी ग्रो बैग्स वगैरह रेडी कर रहे हैं धीरे धीरे। ये लौकी लगी हुई है, एक लगी है इसमें, दो सीड डाले थे, एक निकला है एक नहीं निकला है। ये है लोबिया बीन्स जिसे कहते हैं, ये है, ये भी बीन्स का ही है। ये देखिए अभी निकला है, तो कई बार अलग अलग टाइम पर निकलते हैं, ये भी बीन्स है। तो इस तरीके से अलग अलग टाइम पर सब निकल रहे हैं। ये ये सब ककड़ी है, इसमें दो दो तीन तीन प्लांट हैं। बाद में ये है कि दो ही रखेंगे, एक हटा देंगे जो थोड़ा कमज़ोर चलेगा वो। ये लौकी अगेन है। इसके बाद जो है ऊपर मैंने जो था शेयर करा था आपके संग बेला की कटाई छटाई रिपोर्टिंग, तो देखिए इसमें भी ग्रोथ शुरू हो गई है। ये सब में जितनी जगह से प्रून किया था सब जगह से दो दो स्टेम्स नई ग्रो हो रही हैं ये। और यहाँ दिखाते हैं आपके संग अपराजिता मैंने शेयर किया था, फ्लावरिंग बराबर से कर रहा है, रिपोर्टिंग भी करी थी, तो देखिए प्लांट को कोई नुकसान नहीं हुआ, चल रहा। और ये है दोस्तों बेबी सन रोज़, जो कि मेरे टेरेस से बिल्कुल गायब हो गया था दो साल पहले। अब की अचानक ही मुझे जो था इसका प्लांट देखने को मिला। जब मैंने इसको सीड से ग्रो करा कई बार तो कभी ग्रो नहीं हुआ, अचानक ही ये ग्रो हो गया। ये है नस्ट्रेशियम दोस्तों, जो कि मैंने बीजों से ही ग्रो किया था, ये भी बढ़िया चल रहा है। एक नस्ट्रेशियम ये है, इसकी ये देखिए सीड्स होते हैं, जब ये सीड पीले पड़ने लग जाएंगे तब मैं इनको हार्वेस्ट कर लूँगी और तभी जो है ये पेड़ भी हटा देंगे, क्योंकि मेरे पास समर वेजिटेबल्स <laughs> के लिए अभी ज़्यादा गमले ग्रो बैग्स नहीं है, ना ही मिट्टी भी थोड़ी कम हो गई है। और ये जो है गुलदाउदी है, क्रिसेंथेमम के सभी वैरायटी के एक एक प्लांट मैंने रख लिए हैं, क्योंकि ऐसे क्या होता है ना, बहुत गमले घिर जाते हैं। अगेन ये बैगन जो कि भीषण सर्दी में मैंने आपके संग इसकी रिपोर्टिंग शेयर करी थी, वो भी बढ़िया है, फ्रूटिंग भी होती रहती है, कई बार वीडियो शेयर कर देते हैं, कई बार नहीं भी करते हैं।
और यहाँ पर ये मेरा जो है ये ये है हिबिस्कस है, इसकी भी मुझे रिपोर्टिंग वगैरह करनी है, लेकिन वही है कि सब प्लांट की एक साथ हो नहीं पाती है, तो ये है कि फ्लावरिंग कर ही रहा है। मैं भी सोच रही हूँ चलो अभी मार्च भर तो कर ही सकते हैं। तो ये तो इधर का अपडेट हो गया। और इधर एक और सब्ज़ी ये ये भी जो है अब देखिए निकल रहा है। ये कम से कम पंद्रह दिन पहले मैंने, पंद्रह बीस दिन पहले से ज़्यादा समय से मैंने बीज डाला था, इसमें तो कोई भी नहीं निकला है। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी बीज आपके एक साथ निकले, अलग-अलग भी निकलते हैं। यहाँ पर भी जो मैंने नर्सरी से एक एक रुपए की सीडलिंग्स खरीदी थी वो दोस्तों है, ये है आइस फ्लावर है। कई फ्रेंड्स पूछ चुके हैं, अब इनको भी मैं सुखाने के लिए रखूँगी, इनके भी बीज कलेक्ट करेंगे इनके। इस जगह का नज़ारा जो है कुछ इस तरह से आता है ये पूरा, ये देखिए। अब आगे बढ़ते हैं। और ये जो है चौलाई आपके संग लगाई थी वो वाले हैं प्लांट्स, छोटे-छोटे अभी हैं, निकल आए थे, पाँच छः दिन में निकले थे। इसके बाद एक बार तो चिड़ियाओं ने पूरा ख़राब कर दिया था जब मैंने पहली बार खोला इसको, फिर से कवर करा था, लेकिन इधर जो है दो तीन दिन से खुला हुआ है। तो मैंने दो तरीके की चौलाई लगाई थी, एक हरी वाली एक लाल वाली। और इसी में मैंने बाद में जो था थोड़े से ये लौकी के बीज भी डाल दिए थे, तो वो भी देखिए साथ में ही जर्मिनेट हो गए हैं। तब तक लौकी की बेल फैलेगी, तब तक ये चौलाई जो है हार्वेस्ट हम कर लेंगे। तो बीच बीच में कई जगह जो थे लौकी के बीज मैंने डाले थे। उस ये टमाटर तो बस आखिरी प्लांट है मेरा टमाटर का, एक आध निकल रहे हैं तो उनको मैं हटा देती हूँ, क्योंकि टेरेस में जानते हैं पूरे दिन की धूप रहती है, तो हमारे यहाँ टमाटर गर्मियों में बहुत अच्छे चल नहीं पाते हैं। और यहाँ पर जो है ये लगा हुआ है हमारा पोर्चुला का, जो आपके सामने मैंने वो करा था, तो ये भी बढ़िया है। इस एक और बाद में ऑफ कैमरा कर दिया था। ये जो पर्पल वाली टर्टल वाइल होती इसको लगाया है यहाँ पर, तो ये ऐसे ग्रो हो रहे हैं। बगल में एडीनियम ये जो वहाँ लगा हुआ है उसकी अभी मैंने कोई भी वो केयर नहीं करी है। ये दोस्तों है क्लोरोडेंड्रॉन, जो कि बेल है, बहुत सुंदर लगती है। ये इसी समय जैसी ही सर्दियाँ हल्की पड़ने लगती है इसमें फूल आने लगते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं ये भी। और यहाँ पर जो है ये तो बस मैं ऐसे ही दिखा रही हूँ आपको, इन सब की इधर की केयर करनी है। बोगनविलिया ने भी फ्लावरिंग शुरू कर दी है, कुछ प्लांट्स हटाने हैं। यूफोर्बिया मिली की पत्तियाँ जो थी अभी तक सूखी सी हो रही थी, तो उन सूखी पत्तियों को हटाते जाइए। और ये जो है अब फ्लावरिंग करना शुरू कर रहे हैं, ये इधर गर्मियों तक करते रहेंगे फ्लावरिंग। यहाँ एडीनियम ने भी ग्रोथ कर दी। इस एरिया की अभी हम कोई भी केयर नहीं कर पा रहे हैं। और मेरे किसी फ्रेंड ने हमसे ड्रैगन फ्रूट के बारे में पूछा था कि आपका ड्रैगन फ्रूट कहाँ है, तो वो दोस्तों पीछे है। एक्चुअली कटीले पौधे सब पीछे रख दिए हैं, क्योंकि हमारे टेरेस में अक्सर बच्चे अच्छे आ जाते हैं तो उनको लगने का डर रहता है और हम खुद केयर नहीं कर पा रहे हैं। वहाँ तो बहुत सारा जंगल हो गया है, तो अब एक दिन निकाल करके उसको भी देखेंगे क्या कैसे है। ये जो है कैंडी टफ है शायद, ये वाला फूल, नाम हमें एग्जैक्टली पता नहीं, इसके भी सीड्स बन रहे हैं तो उसको भी कलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर जो है ये भी प्लांट सबकी देखभाल करनी है, अभी कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट करना है। और ये देखिए उधर से मेरा <laughs> terrace garden ऐसा आता है।
ये किसी उसमें आपको हम दिखाएंगे, पूरा टूर करवाएंगे, अभी तो बस थोड़ा दिखा रहे हैं। और यहाँ पर ये टिकोमा जो कि मैंने आपके साथ इसकी रिपोर्टिंग करी थी, वीडियो बताया था कि किस तरीके से बिना नुकसान के बड़े गमले में बड़े पेड़ को आप दोबारा से मिट्टी इट्टी चेंज कर सकते हो। बगल में गन्ने का, और ये सब दोस्तों फ्री के ही फ्लावर्स हैं। ये तो एक एक रुपए के मैंने गवर्नमेंट नर्सरी से खरीदे थे। वाइट वाला सब अपने आप ही सेल्फ सीडेड है, मैंने कुछ भी इसको ग्रो नहीं करा है। जहाँ ये गमलों में निकल आता था, मैंने बस जब बड़ा हो गया तो एक अलग से गमला इनको दे दिया है और ये सब अपने आप ग्रो हो रहे हैं। तो मेरे terrace garden में दोस्तों ऐसा आपको कोई भी बहुत महंगी चीज़ नहीं मिलेगी, एक एक दो दो रुपए के प्लांट या फिर जो मैंने ही ग्रो कर लिए हैं फ्री के बीज ही डाल करके वो। और ये दिखाते हैं नींबू के फूल बहुत सुंदर लगते हैं। और ख़ास बात देखिए इसमें मधुमक्खी, ये ये इसको पॉलिनेट करती है। जब ये फ्लावर्स को पॉलिनेट कर देती है तभी आपका नींबू बनता है। नींबू के पेड़ में बहुत फूल आते हैं, लेकिन सभी फूल जो है वो नींबू पे कन्वर्ट नहीं होते हैं। कई कन्वर्ट भी हो जाते हैं, लेकिन देर सवेर सब गिर भी जाते हैं। तो अगर आपका भी नींबू वगैरह लगा रखा है आपने भी, तो इस समय जो है फ्लावरिंग शुरू हो गई है, तो उसमें आप कोई खाद डाल दीजिए, चाहे कंपोस्ट डालिए, वर्मी कंपोस्ट, गोबर खाद, कुछ भी डाल दीजिए। और आपके यहाँ अगर ये मधुमक्खियाँ वगैरह नहीं आती हैं तो आप जो है शहद वगैरह का स्प्रे कर दीजिए, तो जिसकी मीठी खुशबू से मधुमक्खियाँ आपके पेड़ों में आकर के पॉलिनेट करेंगी। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।